IPL 2024 में Rajasthan royals की टीम ने एक बहुत ही बढ़िया स्टार्ट करा था, जहां पर rr की टीम पहले 9 मैचेस में से 8 मैचेस जीत चुकी थी और लीग स्टेज के आखिरी दिन तक rr की टीम टॉप 2 में थी। लेकिन ऐसा क्या हुआ सेकंड हाफ में कि Rajasthan royals की टीम यहां पर टॉप 2 से भी बाहर हो गई और rr की टीम यहां पर जीत नहीं पाई और rr की टीम यहां पर नंबर 3 पर ही रह गई। क्या हुआ Rajasthan royals की टीम के साथ सेकेंड हाफ में, इन सब के बारे में आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। rr की टीम के इस सीजन का रिव्यू करेंगे। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग रहेगी आप सभी ipl fans के लिए। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। तो इस बात करें सबसे पहले Rajasthan royals की टीम के बारे में, तो rr की टीम को एक ड्रीम स्टार्ट मिला था, जहां पर Rajasthan royals की टीम ने 9 में से 8 मैचेस जीत लिए थे और लग रहा था कि Rajasthan royals की टीम टॉप 2 में ही फिनिश करेगी। rr की team throughout the tournament top 2 में रहती है, लेकिन लीग स्टेज के आखिरी दिन Rajasthan royals की टीम नंबर 3 पर आ जाती है। उसके बाद rr की टीम को एलिमिनेटेड खेलना पड़ता है, वहां पर rr की टीम जीत जाती है, लेकिन क्वालिफाइड 2 में rr की टीम हारती है यहां पर सनराइजर्स हैदराबाद के अगेंस्ट और rr की टीम अपना सीजन नंबर 3 पर फिनिश करती है। यहां पर सबसे पहले बात करें Rajasthan royals की टीम के कुछ टॉप परफॉर्मर्स के बारे में जिन्होंने इस सीजन में बढ़िया परफॉर्मेंस दी। सबसे पहले खिलाड़ी की बात करें वो है दोस्तों रियान पराग। जी हाँ दोस्तों, रियान पराग ने थ्रू आउट the season बहुत ही अच्छी पहुंच दी। रियान पराग के स्टैट्स की बात करें तो इस साल इन्होंने 15 मैचेस के लिए 573 रन बनाए, 149 का स्ट्राइक रेट था, एवरेज 52 की थी, हाईएस्ट स्कोर इनका 84 का था और 4 अर्धशतक भी लगाए था। बहुत ही अच्छा इनका सीजन रहा। बहुत ज़्यादा इनको क्रिटिसिज्म मिलता था इस सीजन से पहले, क्योंकि बहुत सारे मैचेस में ये परफॉर्म नहीं कर पाए थे, लेकिन इस सीजन में इन्होंने बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस दी। काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ ये खेले throughout the season Rajasthan Royals की टीम के ऑलमोस्ट हर मैच में इन्होंने रन बनाए, हर बार Rajasthan royals की टीम को ये बचा रहे थे और इनका सीजन बहुत ही अच्छा रहा। और Rajasthan royals की टीम के टॉप परफॉर्मर तो यही थे मेरे हिसाब से। वहीं पर बात करें हम दूसरे टॉप परफॉर्मर की, तो वहां पर नाम आता है संजू सैमसन का। संजू सैमसन का भी ये सीजन बहुत ही अच्छा रहा, इस टीम के कप्तान और काफी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस सीजन में खेले। जरूर टूर्नामेंट के एंड में उतनी खास फॉर्म दिखी नहीं थी, लेकिन इनको हेल्थ इशू थे थोड़े। यहाँ पर इनके सीजन की बात करें 15 मैचेस इन्होंने खेले, 531 रन बनाए, स्ट्राइक रेट इनकी 153 की थी, एवरेज इनका 48 का था, 5 अर्धशतक लगाया, हाईएस्ट स्कोर इस सीजन में इनका 86 का था। बहुत ही बढ़िया तरीके से संजू सैमसन ने खेला है। टूर्नामेंट के एंड में जरूर ये उतनी खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए थे, लेकिन इनको थोड़े हेल्थ इशू भी थे, तो वो भी एक रीजन हो सकता है। लेकिन ओवरऑल इनका सीजन काफी अच्छा रहा था। इनका ये बेस्ट ipl season रहा है अभी तक का, इनके ipl career का ये बेस्ट ipl season था। इन्होंने बहुत ही अच्छी पहुंच दी है इस सीजन Rajasthan royals की टीम के लिए। ये थी दोस्तों बल्लेबाजों की बात। अब दोस्तों बात करें हम गेंदबाजों की, तो वहां पर टॉप परफॉर्मर रहे थे आवेश खान। जी हाँ दोस्तों, आवेश खान की Rajasthan royals की टीम ने ट्रेड करी थी ipl से पहले और बहुत सवाल उठ रहे थे कि आवेश खान कैसा परफॉर्मेंस करेंगे, लेकिन आवेश खान का सीजन बहुत ही अच्छा रहा Rajasthan royals की टीम के लिए टॉप परफॉर्मर है। इस सीजन में Rajasthan royals की टीम के हाईएस्ट विकेट टेकर आवेश खान ही थे। आवेश खान की बात करें 16 मैचेस इन्होंने खेले, 19 विकेट निकाले, 9.5 की इकोनॉमी थी, एवरेज 28 की थी। अच्छा इनका सीजन रहा। बहुत ज्यादा यहाँ पर इनको लेकर क्रिटिसिज्म हो रहा था कि ये कैसी पहुंच देखे, तो बहुत सवाल थे लेकिन उन्होंने बढ़िया परफॉर्मेंस दी, एक बहुत ही अच्छा इनका सीजन रहा। हाईएस्ट विकेट टेकर रहे Rajasthan royals की टीम के लिए इस सीजन में। वहीं पर दूसरे यहाँ पर टॉप परफॉर्मर की बात करें वो थे दोस्तों यूजी चहल। यूजी चहल का जरूर second half of the tournament उतना खास नहीं रहा था, उतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस नहीं आ पा रही थी, बहुत रन इनको पड़ रहे थे, लेकिन ओवरऑल इनका सीजन देखे तो इन्होंने Rajasthan royals की टीम के लिए बढ़िया ही परफॉर्मेंस दी, जहां पर 15 मैचेस खेले 18 विकेट इन्होंने निकाले, इनकी भी 9.5 के करीब की इकोनॉमी थी, एवरेज 30 की थी और यहाँ पर इनका डिसेंट सीजन कहेंगे। ये यहाँ पर सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर थे rr की टीम के लिए इस सीजन में। लेकिन Rajasthan royals की टीम के लिए इन दोनों गेंदबाजों ने यहाँ पर rr की टीम के लिए बढ़िया परफॉर्मेंस दी। ओवरऑल Rajasthan royals की टीम की गेंदबाजी देखें तो यहाँ पर थ्रू आउट the tournament अच्छी ही रही, जहाँ पर ट्रेंट बोल्ट हो गए, आवेश खान हो गए, संदीप शर्मा, यूजी चहल, रविचंद्रन अश्विन, इन खिलाड़ियों ने, इन 5 बॉलर्स ने Rajasthan royals की टीम के लिए पूरे टूर्नामेंट में अच्छी ही गेंदबाजी करी। बहुत बढ़िया तरीके से rr की टीम इनको यूज भी कर रही थी। Rajasthan royals की टीम के लिए पूरे टूर्नामेंट में कई बार इन्होंने ही यहाँ पर rr की टीम को मैच हारने से बचाया था। Rajasthan royals की टीम की यही सबसे बड़ी ताकत रही थी, उनकी गेंदबाजी, जहां पर 5 बॉलर के साथ rr की टीम उतरती थी और पांचों के पांचों गेंदबाज अच्छी पहुंच देते थे। Rajasthan royals की टीम के लिए टूर्नामेंट का स्टार्ट काफी अच्छा हुआ था, सभी चीजें Rajasthan royals की टीम के लिए सही जा रही थी, लेकिन rr की टीम के लिए टूर्नामेंट के एंड में जो दिक्कतें आनी स्टार्ट हुई वो थी दोस्तों बैटिंग फेलियर के कारण। जी हाँ दोस्तों, और Rajasthan royals की टीम के लिए जो rr की टीम IPL 2024 में एंड में जो अंडर परफॉर्म कर गई, यहाँ पर देखे कहीं ना कहीं उसमें बैटिंग फेलियर का ही सबसे बड़ा हाथ था, जहाँ पर Rajasthan royals की टीम की बल्लेबाजी यहाँ पर एंड में टूर्नामेंट के एंड में आते आते बिल्कुल नहीं चल पाई। सिर्फ 2 खिलाड़ियों के भरोसे ये चल रहे थे और वो 2 खिलाड़ी नहीं चले, उस दिन rr की टीम हार गई। सबसे पहले दोस्तों Rajasthan royals की टीम के लिए शिमरन हेटमायर इंजर्ड हो गए थे। जब यहाँ पर टूर्नामेंट का एंड आ रहा था वहां पर शिमरन हेटमायर इंजर्ड हो गए और Rajasthan royals की टीम के लिए ये बहुत ही बड़ी दिक्कत बन गई, क्योंकि rr की टीम के पास इनके अलावा दूसरे कोई उतने तगड़े फिनिशर नहीं थे। वहीं पर दोस्तों एंड में यहाँ पर जॉस बटलर भी इंग्लैंड चले गए थे, जॉस बटलर भी अनअवेलेबल हो गए थे। तो यहाँ पर टूर्नामेंट के एंड में Rajasthan royals की टीम के दो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट बैटर थे, जॉस बटलर और शिमरन हेटमायर, वो दोनों खिलाड़ी कहीं ना कहीं अनअवेलेबल हो गए थे और Rajasthan royals की टीम लगातार हारना शुरू कर दी थी एंड में, क्योंकि rr की टीम का बैटिंग कॉलप्स बहुत बुरी तरीके से हो रहा था, बैटिंग नहीं चल पा रही थी और Rajasthan royals की टीम के लिए सबसे बड़ी दिक्कत बन गई थी उनका ओपनिंग पेयर। जी हाँ दोस्तों, ओपनिंग पेयर बिल्कुल भी नहीं चल पा रहा था। पूरे टूर्नामेंट में देखे तो Rajasthan royals की टीम का ओपनिंग पेयर एक साथ कभी क्लिक ही नहीं कर पाया। जब जॉस बटलर बाहर हुए थे IPL से, तब rr की टीम ने टीकेसी को ट्राई किया था, टॉम केलर कैडमोर को, लेकिन वो भी बुरी तरीके से इस बार IPL में फ्लॉप हो गए। Rajasthan royals की टीम ने इनको चांसेस भी दिए लेकिन वैसे परफॉर्मेंस वो नहीं दे पाए थे और rr की टीम के लिए ये तो दिक्कत बन ही रही थी। साथ ही में rr की टीम के लिए फिनिशर्स में भी प्रॉब्लम आ रही थी, जहां पर शिमरन हेटमायर भी इंजर्ड हो गए थे। उसके बाद रोमन पावल, ध्रुव जुरेल, ये खिलाड़ी उतना खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। साथ ही में शिमरन हेटमायर जब आए भी तो वैसी परफॉर्मेंस वो नहीं दे पाए। तो Rajasthan royals की टीम के लिए जो सबसे बड़ी दिक्कत आ बनी सेकंड हाफ में टूर्नामेंट के एंड में, वो थी दोस्तों उनके लिए ओपनिंग पेयर नहीं चल पा रहा था और ना ही इनके फिनिशर्स चल पा रहे थे। ध्रुव जुरेल ने जरूर आखिरी के यहाँ पर मैच में रन बनाए थे, लेकिन यहाँ पर पूरे टूर्नामेंट को देखें तो ध्रुव जुरेल भी उतना खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए थे, ना ही शिमरॉन हेटमायर, रोवमैन पावेल, ये दोनों खिलाड़ी भी टूर्नामेंट में उतना यहाँ पर कंसिस्टेंसी के साथ परफॉर्मेंस नहीं दे पाए थे। दोनों खिलाड़ियों की बात करें तो दोनों खिलाड़ी के 100 के करीब ही रन बने। तो यहाँ पर Rajasthan royals की टीम के लिए सबसे बड़ी दिक्कत आ गई थी, क्योंकि पूरी बैटिंग लाइनअप में सिर्फ यहाँ पर रियान पराग और संजू सैमसन रन बना रहे थे पूरे टूर्नामेंट में, बाकी की बैटिंग लाइनअप चल ही नहीं पा रही थी। यशस्वी जायसवाल भी काफ़ी इनकंसिस्टेंट थे और जब जॉस बटलर खेल रहे थे वो भी उतनी कंसिस्टेंसी के साथ नहीं खेल पा रहे थे और जब वो गए तो यहाँ पर टीकेसी भी वैसी पहुंच नहीं दे पाए और ना ही संजू सैमसन, रियान पराग के अलावा कोई दूसरा बल्लेबाज उतनी खास पहुंच दे पाया। RR की टीम के लिए यही सबसे बड़ी दिक्कत बनी। Rajasthan royals की टीम का बैटिंग फेलियर RR की टीम को ले डूबा उनके सेकेंड हाफ में, जहां पर Rajasthan royals की टीम के पास एक बहुत ही बढ़िया चांस था कि वो टॉप 2 में फिनिश करे, वो भी RR की टीम से हाथ से गया और यहाँ पर Rajasthan royals की टीम को क्वालिफायर 2 में हारना पड़ा। Rajasthan royals की टीम के लिए सीजन देखें तो RR की टीम काफ़ी निराश होगी इस परफॉर्मेंस से, क्योंकि Rajasthan royals की टीम ने एक बहुत ही बढ़िया ड्रीम स्टार्ट करा था। पहले 9 मैचेस में से 8 मैचेस जीत गए, उसके बाद जब Rajasthan royals की टीम ने अगले 5 मैचेस के लिए उसमें एक भी जीत Rajasthan royals की टीम को नहीं मिली और एलिमिनेटर जरूर Rajasthan royals की टीम जीती, लेकिन क्वालिफायर 2 में RR की टीम को फिर से वो बैटिंग कॉलेप्स हुआ और RR की टीम हार गई। Rajasthan royals की टीम मैनेजमेंट कहीं ना कहीं नाखुश होंगे, क्योंकि Rajasthan royals की टीम के पास एक बहुत ही बढ़िया चांस था। RR की टीम देखे तो पिछले 3 सीजन में ऑन पेपर काफ़ी बढ़िया रही है और Rajasthan royals की टीम ने पिछले 2 सीजन में तो बहुत ही अच्छे स्टार्ट करे, लेकिन टूर्नामेंट के एंड में आते आते second half of the tournament Rajasthan Royals की टीम के लिए दिक्कतें आनी स्टार्ट हो जाती है। लास्ट ईयर भी कुछ ऐसा ही हुआ था और इस साल भी कुछ वैसा ही हुआ। Rajasthan royals की टीम के पास एक बेस्ट चांस था इस बार का ये ट्रॉफी जीते, यहाँ पर कप जीते, ये ipl जीते। इनके पास स्क्वाड भी वैसा था, खिलाड़ी भी वैसे थे, लेकिन Rajasthan royals की टीम टूर्नामेंट के एंड में इनके कई खिलाड़ियों की अनअवेलेबिलिटी के कारण और कई खिलाड़ियों के हेल्थ इशू के कारण Rajasthan royals की टीम उतनी खास पहुंच यहाँ पर टूर्नामेंट के एंड में नहीं दे पाई और Rajasthan royals की टीम टूर्नामेंट में इस ipl tournament में नंबर 3 पर फिनिश करते हैं। Rajasthan royals की टीम कहीं ना कहीं सोचेगी कि यहाँ पर RR की टीम के पास बेस्ट चांस था, पिछले 3 सीजन में देखे तो यहाँ पर बेस्ट टीम रही, बेस्ट स्क्वाड रहा। Rajasthan royals की टीम पिछले तीनों ही सीजन में कहीं ना कहीं अंडर परफॉर्म कर गई, जहां पर RR की टीम को इस स्क्वाड के साथ मेरे हिसाब से तो एटलीस्ट एक बार चैंपियन जरूर बनना था। बाकी Rajasthan royals की टीम के लिए पिछले 3 सीजन देखे तो काफ़ी अच्छे रहे, काफ़ी अच्छी इन्होंने परफॉर्मेंस दी, लेकिन Rajasthan royals की टीम को यही चीज़ ज़रूर सताएगी कि उनके पास बढ़िया चांस था, एक बार तो ज़रूर जीतना था इस साइकिल में, क्योंकि अगले साल फिर से मेगा ऑक्शन होना है और यहाँ पर फिर बहुत सारे खिलाड़ी दूसरी टीम में चले जाएंगे और वैसा स्क्वाड जिस तरीके का इस बार इनके पास स्क्वाड था वैसा स्क्वाड तैयार करना काफ़ी मुश्किल होगा Rajasthan royals की टीम के लिए। बाकी आपकी क्या रही है, आपको क्या कहना है Rajasthan royals की टीम के इस सीजन को लेकर, वो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक शेयर एंड चैनल पर नए हो, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना।